हालो फ्रेंट्स गुडूरी और विल्कम तो माई चैनल देखते हैं क्या सेंटिमेंट्स आज के रहे हैं मार्केट ने एक सार रिकावरी दिखाई है उसके बाद में दुबारा से जो इसके लिए सपोर्ट हुआ करते था रिजिस्टन्स से यह रियक्ट कर रहा है तो ओबराल सेंटिमेंट्स क्या रहेंगे हैं दिटेल में डिसकस करेंगे अब नई हैं लाइक में पर सब्सक्राइब करें बेल आकन दबना मतभूलिए तो अब यहाँ पर हम देख लेते हैं क्या condition उसके बाद बनी है आप यहाँ पर देख सकते हैं जो market की opening हुई downside में होने के बाद में एक बाद दुबारा से downside आया जो हमारा first target था downside के लिए 70,800 और 850 के आसपास उसके आसपास से नीचे गया और लबख 70,650 तक का इसने low बनाया उसके बाद में दुबारा से recover होने के बाद में 71,000 से उपर 150 तक का high बनाया तो आप नीचे से और उपर दोनों condition को match करते हैं लबख 400-500 point में पूरे दिंट्रेवल किया है तो जो यहाँ पर बड़े target लेके trade करें उनके लिए थोड़ी problem होगी bias के लिए अभी condition थोड़ी सी अच्छी नहीं बनती हुए दिखाई पड़ रही जब तक कुछ अच्छा level इसके लिए दिखाई नहीं पड़ता है कि यह उपर जाके जो 71,000 या फिर प्रिवियस डे के हाई के उपर भी closing करना इस start करता है तभी हम इसमें next plus side का move देखने की कोशिस करेंगे और overall जो condition बनी हुई है अगर उसको आप देखते हैं तो अभी भी एक recovery होने के बाद में भी दुबारा से downside के लिए ही move करने की कोशिस कर रहा है तो overall आपको target छोटे रखनी है और risk reward को manage करने के साथ ही trade करना है जो news चलती भी दिखाए पड़ है अगर news waste के बात कर लेते हैं सभी की निगाहे पड़ी हुए कहीं से कुछ ऐसा input मिल जाए कि आने बारे time में fat कोई बड़ा axle लेने वाला है जिससे जो positive news है और market में flow हो जाए तो यहाँ पे भी और cold, silver के साथ में other जो market है trading platform सभी जगां आपको move देखने को मिल सकता है silver micro mini में लबख similar type को pattern बनता हो दिखाए पड़ रहा है वो आप check कर सकते हैं अब यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जो four hours setup का sentiment बना हुआ है इस condition को हम देखते हैं तो यहाँ से एक अच्छा downside sword candle यह positive move इसकी closing उपर side हो जाती है तो आपको 3400 point का upside move मिल जाएगा लें closing important है यह candle एक positive बनाने के लिए तो आपको यहाँ पे watch करना होगा अगर इसको उपर जाना है तो इस candle को एक positive candle में convert होना चाहिए जो इसकी closing 71,150 के उपर लेके जाए तब ही इसमें positive move आएगा अगर यह यहाँ से negative बन जाता है तो आपको दुबारा से भी 70,500 का level भी यहाँ पे देखने को मिल सकता है आपसे simple सा एक ही learning रखना है यहाँ पे कि target छोटे रखने है stop loss को आपको alert में रख सकते है या फिर अपना trail कर सकते है वो आपके उपडिपेंट करता है market में buying site के opportunity as per my view फिलाल के लिए भी बनती हुई नहीं दिखाए पड़ी जब तक इस candle का यह positive closing नहीं हो जाती है कि इसको next move decide करने के लिए pattern कापी अच्छा बनता हुआ दिखाए पड़ना है लेकिन इसको closing करना चाहिए तभी इसमें buying site के लिए जाना होगा और target बहुत ही छोटे रखेंगे तभी आप यहाँ पे safe और सुरच्छे तरीके से trade कर सकते है daily time frame में अगर friends हम देखने की कोसिस कर लेते हैं तो यहां से daily condition जो बनती हुँ दिखाए पड़ रही है low low का pattern continue जारी है अब इसका important तभी आएगा जब यह 150 के ओपर closing करना चाहिए start करता है तभी इसमें कुछ buying site के लिए लोग interested होगे तब तक के लिए मार्केट में जैसे high side में आपको कहीं negative sentiment बनता है तो आपको sell side के पॉश्योटी देख सकते हैं लेइन buying के लिए बहुत strong amount के लिए अभी फिलाल के लिए condition नहीं बनती हुए दिखाए पड़ रही है कुछ change होता है तो आपको यहाँ पे जो 130 का level था positive था अभी वो negative काम करेगा है यहाँ पे उसके बाद में दुबारा से कुछ नई condition बनती हुए दिखाए पड़ेंगे next अगर हम overall sentiments की बात कर लेते हैं जो यहाँ पे trading चलती हुए दिखाए पड़ रही है और उसके बेस में आप बात करते हैं तो लगातार condition जो range bond ही बनती हुए दिखाए पड़ रही है silver mini का अगर हम बात कर लेते हैं silver mini भी similar type का pattern मनाता हुआ चल रहा है silver में अभी आज contact का change over हुआ है इस वाइसे आपको pattern लबग 1700 याभी 50% का move दिखाए पड़ रहा है लेकिन ये pattern similar तरीके से बनता हुआ दिखाए पड़ रहा है ये change over हुआ है contract का और दूसरे हैं पर silver का जो comics से वहाँ भी देख रहे हैं तो एक range में 0.5 के आज़ पास trade कर रहा है उसके comparison में India market weakness में trade कर रहा है साथ में gold में भी और dollar index में भी range bond बना हुआ है दिखाए पड़ रहा है सभी लोग कुछना कुछ input की requirement में बने हुए हैं तो इसको आपको भी focus में रखना है कि जब तक market में कुछ हमें अच्छे trend up के लिए बनता हुआ नहीं दिखाए पड़ता buying side के लिए तो था हमें buying side के लिए फिलाल के लिए भी बचना चाहिए और sell side में भी तिनी बड़ी आपको position side नहीं रखने हैं जिसे आपकी losses बढ़ जाए thank you friends learning करते रहिए क्योंकि learning के बाद ही earning होती है आप daily कुछ ना कुछ learn करेंगे तो एक दिन अच्छे trading opportunity के साथ में अच्छी earning भी करने लगे है thank you friends मिलते हैं नेक वीडियो में happy trading and happy learning